स्वागत है आपका मेरा नाम अखिलेश है उत्तर प्रदेश में बिधान सभा चुनाव के नतीजे घोचित किये जा चुके हैं और इस वार यूपी में एक वार फिर योगी सरकार बीजेपी ने लगभग 275 सीटों पर जीत हाशिल करकर एक वार फिर उत्तर प्रदेश की सत्त ऐसे रीजन रहे, जिसके बजह से अखिलेश यादव को हार का सामना करना पर अब इस बात Пरτι्सलेशन किया जा रहा है कि आखिर वक्या मुद्दे रहे, जिसकी बजह से अखिलेश यादव जो ज Gothicा भावा कर रहे थे वह चुनाव नहीं जीट पाए और बीजेपी दुफ को कहा जा जाता है वो है law and order कानून ब्रवस्था योगी अधितनात का प्रसासक के रूप में जो छबी थी उसको लोकर उसे लेकर लोग जो है लगातार अपना उसको लेकर अपनी बाते रख रहे थे law and order को लेकर अपनी बात कर रहे थे बता रहे थे कि किस तरह इस शासन में जो कानून ब्रवस्था थी पिछले शासन के बीजेपी के तरफ से जो प्रचारित किया जा रहा था अपने कानून ब्रवस्था का जिक्र किया जा रहा था और वो समाजवादी जो सरकार थी उस समय के कानून ब्रवस्था को याद करके चाहे उस कानून ब्रवस्था को टार्गेट करना माफिया गुंडा राज करना माफिया राज करना तो इस तरह से जो टार्गेट किया जा रहा था उसे बीजेपी ने अच्छे से प्रधान मंतरी मोदी हों चाहे योगी आदितिनात हों अमि प्रसासक के रूप में जिस तरह से कारवाई की गई जैसे अबैद कबजे थे बुल्डोजर की बात हमेशा जिक्र की जाती है यूपी चुनाओं में बुल्डोजर का जिक्र होता है तो इस तरह से जो कारवाई हुई प्रसासक के रूप में योगिया दितनात की छबी को गरीबों के रासन की बात हो प्रधान मंत्री आवास योजना की बात हो ये सब मुद्दे जो थे इस बार चुनाओं में काफी जोर सोर से बीजेपी की तरफ से उठाया भी गया लोगों जब मैं लोगों से बात कर रहा था तो यह मुद्दे जमीन पे भी दिख रहे थे लोग इसके बारे में खुलकर बात कर रहे थे लोगों का कहना था कि हमें आबास मिल रहा है हमाएं रासन योजना के थुरू हमें अनाज मिल रहा है इसके अलाबा जो किसान नीधी की बात है किसान नीधी के नाम पर जो पैसे दिये गए दो हजार रुपे किसानों को दिये गए तो ये एक आहम फैक्टर चुनाव में ये भी एक साबित हुआ अखिलेश यादब के साथ बात करूँ तो अखिलेश यादब चुनाव के ओहारे अखिलेश यादब की रैलियों में तो काफी भीर दिख रही थी काफी संख्या में लोग आ रहे थे तो अखिर क्या वो बजह रही कि वह भीड जो था वो जो क्राउड आ रहे थे अखिलेश यादव में वो बोटों में तब्दिल क्यों नहीं हो पाए तो बीजेपी का जो प्रचार रहा वीजेपी की जो एस्टेटिज यही बीजेपी की जो रनीती रही वह इस पूरे चुनाओं में अखिलेश के बाद कहा जा रहा था कि बीजेपी जो है पहले दूसरे चरण में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है मगर बीजेपी जो साइलेंट बोटर की बाद जो की जा रही हो पी चुनाओं में कहा जा रहा था कि जो साइलेंट बोटर है वो इस वार चुनाओं में काफी आहम भूमिका निभाएंगे तो जो प्रचार प्रचार किया जा रहा था जो भूमिका बनाई जा रही थी उस वो कहीं नहीं दिखा सपा की तरफ से दाबे जरूर किये जा रहे थे कि हम पहले चरण दूसरे चरण में लीड ले रहे हैं लेकिन जब परिनाम आये तो यह परिनाम ब चुनाव में आगे दिखा इसकी एक जो महतपुर्ण जो इसके बारे में बताया जाता है कि समाजवादी पाटी ने चोटे दलों के साथ गठवंदन किया छोटे दलों के साथ जो चैए राजबर हो ओपी राजबर ओम-प्रकास राजबर इस चुनाव में एक सपा के साथ आय वह फैक्टर सपा के साथ जो समीकरन थे वो नहीं दिखे पुर्वांचल में हालाकि वो समीकरन दिखा जिस बज़े से पुर्वांचल में समाजवादी पाटी गठ्वंदन को सीटे मिली है तो चुनाव की बात की जा रही है जो अब नतीजों की बात हो रही है रहलियां में खिलेश अदब की भीर हो रही थी लोग पहुंच रहे थे मगर वो बोट में नहीं कंवर्ट हुआ तो जो रनीती की बात की जाती है बीजेपी की जो रनीती रही समाजवादी पाटी को जिस तरह से टारगेट करना था कानून बेवस्था के मुद्दे पर चाहे जो योजन करना चाही मगर वो जो बीजेपी की जो राशन योजना थी किसान सम्मान इधी योजना थी योगी आदितनात के प्रसासक की जो छबी थी जो कानून राज की बात बीजेपी की तरफ से कई गई थी वो इन मुद्दों पर सपा के जो मुद्दे थे या जनहित के जो मुद् जो थे बीजेपी के जो योजनाई थी वो उस पर हाबी रही और इसी बज़ा से बीजेपी ने यूपी में प्रचंड जीत दर्ज की है